नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। भारत ने ई-कॉमर्स ग्राहकों के हितों की सुरक्षा में विश्व व्यापार संगठन की भूमिका को लेकर सदस्य देशों से राय मांगी। इंडिया इंटरनेट गवर्नेंस फोरम 2022 संपन्न हुआ। एक गैर सरकारी विधेयक के माध्यम से मुख्य चुनाव आयुक्त के चयन के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में समिति के गठन की मांग की गई। राष्ट्रीय दुर्लभ रोग नीति के लाभ मरीजों तक नहीं पहुंच रहे हैं। सब्सिडी प्राप्त उर्वरकों के अधिक उपयोग से फसल उपज प्रभावित होने की आशंका बढ़ गई है। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। भारत ने ई-कॉमर्स ग्राहकों के हितों की सुरक्षा में विश्व व्यापार संगठन की भूमिका को लेकर सदस्य देशों से राय मांगी। भारत ने ई-कॉमर्स में उपभोक्ता संरक्षण के संबंध में अन्य देशों के अनुभवों के बारे में जानने और प्रवर्तन एजेंसियों के बीच सहयोग बढ़ाए जाने को लेकर भी अपनी रुचि प्रकट की है। WTO ने वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में ई-कॉमर्स पर एक वर्क प्रोग्राम शुरू किया था। इसका उद्देश्य ई-कॉमर्स से जुड़े सभी व्यापार संबंधी मुद्दों की व्यापक जांच करना था। इस प्रोग्राम ने वस्तुओं में व्यापार परिषद, सेवाओं में व्यापार परिषद जैसी WTO संस्थाओं को वर्तमान WTO समझौतों और ई-कॉमर्स के बीच संबंधों का पता लगाने का निर्देश दिया था। ये ई-कॉमर्स पर मॉरेटोरियम लगाने पर सहमत हुआ था। मॉरेटोरियम लगाने का मतलब है कि सदस्य देश इलेक्ट्रॉनिक प्रसारण पर सीमा शुल्क नहीं लगाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक प्रसारण में सॉफ्टवेयर, ईमेल, डिजिटल संगीत, फिल्में, वीडियो गेम आदि शामिल हैं। वर्क प्रोग्राम के मुताबिक जिन वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन, वितरण, विपणन, बिक्री या डिलीवरी में इलेक्ट्रॉनिक साधनों का उपयोग होता है उसे ई-कॉमर्स कहा जाता है। ई-कॉमर्स से ग्राहकों को प्रतिस्पर्धी मूल्य पर वस्तुओं और सेवाओं के अधिक विकल्प मिल रहे हैं। इससे घर बैठे लेन देन आसान हुआ है और भुगतान के सुरक्षित विकल्प जैसे कई अन्य लाभ भी मिल रहे हैं। हालांकि इसने कई नई चुनौतियां भी पैदा की हैं, जैसे कि भ्रामक विज्ञापन, ऑनलाइन भुगतान के खतरे, ग्राहकों की तुलना में विक्रेता की मजबूत स्थिति और डेटा सुरक्षा आदि। भारत द्वारा इस संबंध में कई पहलें भी शुरू की गई हैं, जैसे कि भारत सरकार ने उपभोक्ता संरक्षण ई-कॉमर्स नियम 2020 पारित किए हैं। इसके अलावा भारतीय मानक ब्यूरो ने उपभोक्ता समीक्षा प्रकाशित करने वाले संगठनों के लिए भारतीय मानक प्रकाशित किया है। अगली खबर पेपर टू के टॉपिक गवर्नेंस से संबंधित है। India internet governance forum UN internet governance forum से जुड़ी एक पहल है। India internet governance forum internet से संबंधित लोकनीति के मुद्दों पर चर्चा करने के लिए अलग-अलग हितधारकों जैसे कि सरकार, उद्योग, निजी कंपनियों, तकनीकी समुदाय, शैक्षणिक समुदाय, नागरिक संगठनों आदि को एक मंच पर लाता है। इंटरनेट गवर्नेंस सरकारों, निजी क्षेत्र, नागरिक समाज और तकनीकी समुदाय द्वारा अपनी-अपनी भूमिकाओं में साझा सिद्धांतों मानदंडों, नियमों, निर्णय लेने की प्रक्रियाओं और गतिविधियों का पूरक विकास और इस्तेमाल करना है। ये गतिविधियां ही इंटरनेट के विकास और उपयोग को आकार प्रदान करती हैं। इंटरनेट गवर्नेंस में फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर लेयर, कोड या लॉजिकल लेयर, कंटेंट लेयर और सुरक्षा शामिल है। इसमें IP addressing, domain name system, routing, तकनीकी नवाचार, मानकीकरण, सुरक्षा और गोपनीयता आदि भी शामिल है। इंटरनेट गवर्नेंस सतत मानव विकास को बढ़ावा देने, समावेशी ज्ञान आधारित समाज के निर्माण और सूचना तथा विचारों के मुक्त प्रवाह को बढ़ाने में इंटरनेट की क्षमता के कारण बहुत महत्वपूर्ण है। इंटरनेट की कोई एकल प्रभारी संस्था नहीं है। Internet corporation for assign names and numbers यानी I can, IGF, internet कंपनियां, गैर सरकारी संगठन आदि इसके प्रमुख अभिकर्ताओं में शामिल हैं। भारत इंटरनेट गवर्नेंस के मामले में बहुहितधारक दृष्टिकोण का भी समर्थन करता है। इंटरनेट गवर्नेंस प्रक्रिया के सिद्धांतों की बात करें तो इसके तहत पारदर्शिता, बहुहितधारकता, खुला सहभागी, आम सहमति से संचालित गवर्नेंस, समावेशी और न्यायसंगत सिद्धांत, इसके अलावा सहयोगात्मकता का सिद्धांत, जवाबदेही, वितरण, सार्थक भागीदारी को सक्षम बनाने, दक्ष बनाने और पहुंच तथा कम बाधाओं को करने का सिद्धांत शामिल है। हालांकि इंटरनेट गवर्नेंस से जुड़ी कई चुनौतियां भी हैं, जैसे कि इंटरनेट का निरंतर विकसित होता स्वरूप। इसके अलावा डिजिटल क्षेत्र में कुछ कंपनियों और देशों का वर्चस्व है। इंटरनेट के मामले में मांग पक्ष की बजाय आपूर्ति पक्ष को ध्यान में रखकर निर्णय लिया जाता है। एक गैर सरकारी विधेयक के माध्यम से मुख्य चुनाव आयुक्त के चयन के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में समिति के गठन की मांग की गई है। ये विधेयक ऐसे समय में प्रस्तुत किया गया है जब सुप्रीम कोर्ट मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति में सुधार की जरूरत पर याचिकाओं की सुनवाई कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने CEC के चयन के तरीके पर सरकार से सवाल किया है। साथ ही CEC और ईसीज की नियुक्ति को विनियमित करने के लिए अभी तक कोई कानून नहीं लाने के कारणों के बारे में केंद्र से जवाब भी मांगा है। संविधान के अनुच्छेद 324 दो के तहत राष्ट्रपति CEC और ईसीज की नियुक्ति करता है। इस अनुच्छेद के मुताबिक राष्ट्रपति जो प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की सहायता एवं सलाह पर कार्य करता है, ऐसी नियुक्तियां संसद द्वारा इस संबंध में बनाए गए किसी भी कानून के प्रावधानों के अधीन करेगा। और आइए अब आपको बताते हैं कि CEC और ईसी की नियुक्तियां या पद से हटाने से संबंधित क्या-क्या मुद्दे हैं। दरअसल इसकी नियुक्ति पूरी तरह से कार्यपालिका करती है। इस तरह से मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति की ये व्यवस्था सत्ताधारी दल को किसी ऐसे व्यक्ति को चुनने का पूर्ण विवेकाधिकार देती है जिसकी उस दल के प्रति निष्ठा सुनिश्चित है। संविधान ने सीईसीज या ईसीज के पद पर नियुक्ति के लिए कोई योग्यता निर्धारित नहीं की है, यानी कि इनके लिए कोई कानूनी, शैक्षिक, प्रशासनिक या न्यायिक योग्यता नहीं है। CEC को मनमाने ढंग से नहीं हटाया जा सकता है। उसे सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की तरह ही राष्ट्रपति के आदेश से पद से हटाया जा सकता है। हालाँकि ईसीज को CEC के समान सुरक्षा प्रदान नहीं की गई है। और आइए अब बात करते हैं गैर सरकारी सदस्य विधेयक के बारे में। इसके अंतर्गत मंत्री के अलावा संसद के किसी भी अन्य सदस्य द्वारा पेश किया गया विधेयक है। इस विधेयक को केवल शुक्रवार को ही पेश किया जा सकता है और इस पर चर्चा भी केवल इसी दिन हो सकती है। ऐसे विधेयक सदन में पेश किए जाने योग्य हैं या नहीं, इसका निर्णय राज्यसभा के मामले में सभापति और लोकसभा के मामले में अध्यक्ष करता है। 1970 के बाद से कोई भी गैर सरकारी सदस्य विधेयक अधिनियम नहीं बना है। अगली खबर स्वास्थ्य क्षेत्र से संबंधित है। राष्ट्रीय दुर्लभ रोग नीति के लाभ मरीजों तक नहीं पहुंच रहे हैं। राज्यसभा के एक सांसद ने रोगियों तक NPRD के लाभ नहीं पहुंचने पर चिंता प्रकट की है। साथ ही इस संबंध में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की ओर से तत्परता की कमी को भी रेखांकित किया गया है। NPRD के तहत सेंटर ऑफ एक्सीलेंस सरकार द्वारा अधिसूचित तृतीयक अस्पताल हैं। इन अस्पतालों में दुर्लभ रोगों के निदान, रोकथाम और उपचार की सुविधाएं उपलब्ध हैं। NPRD का उद्देश्य व्यापक निवारक रणनीति के माध्यम से दुर्लभ रोगों के मामलों और प्रसार को कम करना है। राष्ट्रीय दुर्लभ रोग नीति की मुख्य विशेषताओं की बात करें तो इसमें रोगों का वर्गीकरण किया गया है। समूह एक में ऐसे लोगों को शामिल किया गया है जिनका उपचार एक बार करने से वो ठीक हो सकते हैं। दूसरे समूह में अपेक्षाकृत कम लागत वाले दीर्घकालिक या आजीवन उपचार की आवश्यकता वाले रोगों को रखा गया है। और समूह तीन यानी ग्रुप थ्री में ऐसे रोगों को शामिल किया गया है जिनका निश्चित उपचार तो उपलब्ध है, लेकिन इलाज के लिए उस रोगी का चयन करना बड़ी चुनौती है। ऐसे रोगों के इलाज में खर्च बहुत ज्यादा होता है और आजीवन उपचार की जरूरत पड़ती है। इलाज में सरकार का काफी सहयोग रहता है। समूह एक के रोगों के उपचार के लिए केंद्र सरकार एक अम्ब्रेला योजना राष्ट्रीय आरोग्य निधि के तहत वित्तीय सहायता प्रदान करती है। राज्य सरकारें समूह दो के तहत सूचीबद्ध दुर्लभ रोगों के मरीजों को सहायता देने पर विचार कर सकती हैं। रोकथाम के भी अलग अलग स्तर बनाए गए हैं, जैसे प्राथमिक रोकथाम में दुर्लभ रोगों से ग्रसित बच्चे के जन्म को रोकना चाहिए। माध्यमिक रोकथाम के तहत दुर्लभ रोग से ग्रसित भ्रूण के जन्म को रोकना चाहिए। तृतीयक रोकथाम में दुर्लभ रोग के मरीजों के लिए चिकित्सकीय पुनर्वास की व्यवस्था की जानी चाहिए। विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुताबिक दुर्लभ रोग का मतलब है कमजोर करने वाले और जीवन पर्यंत व्याप्त रहने वाले रोग या विकार से। इसकी व्यापकता प्रति दस हजार व्यक्ति पर दस या उससे कम लोगों में है। ऐसे दुर्लभ रोगों की संख्या सात हजार से आठ हजार है, जिनमें से लगभग पिचानवे प्रतिशत के लिए कोई मान्य उपचार मौजूद नहीं है। दुर्लभ रोगों के बारे में चुनौतियां ये हैं कि इस रोग के बारे में प्राथमिक देखभाल चिकित्सकों में जागरूकता की कमी है। दूसरी बात यह है कि पर्याप्त जांच और नैदानिक सुविधाओं की कमी है। पर्याप्त उपचार उपलब्ध नहीं है। इसके अलावा उपचार के लिए बहुत अधिक खर्चे की जरूरत पड़ती है।
और आइए अब बात करते हैं पेपर थ्री के टॉपिक कृषि सब्सिडी के बारे में। सब्सिडी प्राप्त उर्वरकों के अधिक उपयोग से फसल उपज प्रभावित होने की आशंका बढ़ गई है। उर्वरक विभाग के आंकड़ों के मुताबिक अप्रैल से अक्टूबर 2022 के बीच यूरिया और डाई अमोनियम फॉस्फेट यानी डीएपी उर्वरकों की बिक्री में पिछले वर्ष के समान सात महीनों की अवधि की तुलना में वृद्धि दर्ज की गई है। अन्य उर्वरकों की तुलना में इनके उपयोग में वृद्धि से पोषक तत्वों का असंतुलन पैदा होगा। इससे मृदा स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है और अंततः फसल की पैदावार में कमी आ सकती है। उच्च सरकारी सब्सिडी दोनों उर्वरकों की कम कीमत और अधिक बिक्री के लिए उत्तरदायी कारण है। आपको बता दें कि सरकार उर्वरक उत्पादकों या आयातकों के माध्यम से किसानों को सब्सिडी मूल्य पर उर्वरक उपलब्ध करा रही है। यूरिया को वैधानिक रूप से अधिसूचित अधिकतम खुदरा मूल्य पर उपलब्ध कराया जा रहा है। फॉस्फेटिक और पोटाश युक्त उर्वरकों के लिए पोषक तत्व आधारित सब्सिडी योजना लागू की गई है। वर्ष 2021-22 में उर्वरक सब्सिडी लगभग एक दशमलव छह लाख करोड़ रुपए की थी। आपको बता दें कि उर्वरक के ज्यादा उपयोग से कई समस्याएं भी उत्पन्न होती हैं, जैसे कि सरकारी कोष पर सब्सिडी का ज्यादा बोझ पड़ता है, बहुपोषक तत्वों की कमी हो जाती है और मृदा के स्वास्थ्य में गिरावट आती है। नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम के आदर्श उपयोग अनुपात का पालन नहीं हो पाता है। भूजल में नाइट्रेट संदूषण की आशंका बढ़ जाती है। और इस सब्सिडी व्यवस्था को और ज्यादा कुशल बनाने के लिए सरकार ने कई उपाय किए हैं, जैसे कि वन नेशन वन फर्टिलाइजर यानी कि ओ एन ओ एफ योजना शुरू की गई है। उर्वरकों के विवेकपूर्ण उपयोग को बढ़ावा देने के लिए मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना लागू की गई है। साथ ही नीम कोटेड यूरिया का उत्पादन किया जा रहा है। और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों के बारे में। प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना PMAAGY के तहत जनजातीय कार्य मंत्रालय का लक्ष्य कम से कम 50% जनजातीय आबादी और 500 अनुसूचित जनजातियों वाले 36,428 गांवों को आदर्श जनजातीय गांवों के रूप में विकसित करना है। प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना जनजातीय उपयोजना के लिए विशेष केंद्रीय सहायता का संशोधित संस्करण है। इस योजना को वर्ष 2021 से 22 और वर्ष 2025 से 26 की अवधि के लिए लागू किया जाएगा। योजना का उद्देश्य अभिसरण दृष्टिकोण के माध्यम से चयनित गांवों के एकीकृत सामाजिक आर्थिक विकास को प्राप्त करना है। इस योजना के प्रमुख घटक हैं ग्राम विकास योजना तैयार करना, केंद्र या राज्य सरकारों की व्यक्तिगत या पारिवारिक लाभ योजनाओं का कवरेज अधिकतम करना तथा स्वास्थ्य, शिक्षा, कनेक्टिविटी जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों के बुनियादी ढांचे में सुधार करना। अगला टॉपिक है मदरसों या अल्पसंख्यकों को शिक्षा प्रदान करने की योजना यानी स्पेम। सरकार ने स्पेम को जारी करने की अनुमति अभी तक नहीं दी है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता पर संसद की स्थायी समिति ने इस देरी के लिए केंद्र सरकार की आलोचना की है।
समिति ने यह भी कहा है कि राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों की सीमित संख्या में भागीदारी की वजह से योजना की प्रभावशीलता में कमी आ सकती है। स्पेम योजना के तहत मदरसों और अल्पसंख्यक संस्थानों को वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। इसके तहत दो उपयोजनाएं हैं। मदरसों में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने की योजना यानी SPQEM और अल्पसंख्यक संस्थानों के बुनियादी ढांचे का विकास IDMI योजना। वर्ष 2021 में इस योजना के क्रियान्वयन की जिम्मेदारी अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय से लेकर शिक्षा मंत्रालय को दे दी गई थी। रेस्टोरेशन बैरोमीटर रिपोर्ट। अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ ने रेस्टोरेशन बैरोमीटर रिपोर्ट 2022 जारी की है। वर्तमान में राष्ट्रीय और उपराष्ट्रीय सरकारें सभी स्थलीय पारिस्थितिक तंत्रों में पुनर्स्थापना लक्ष्यों के कार्यान्वयन पर प्रगति की निगरानी करने के लिए इस रिपोर्ट का उपयोग करती हैं। वर्तमान में 22 देश बैरोमीटर का इस्तेमाल कर रहे हैं। भारत इन देशों में शामिल नहीं है। इसे पहली बार वर्ष 2016 में बॉन चैलेंज बैरोमीटर के रूप में लॉन्च किया गया था। ये वैश्विक प्रतिबद्धताओं जैसे कि UN decade on ecosystem restoration, Bonn challenge, Paris समझौता आदि की प्रगति को प्रकट करने में मदद करती है। पर्यावरण शिक्षा, जागरूकता और प्रशिक्षण, ये एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। इसका कार्यान्वयन पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय कर रहा है। इसका उद्देश्य पर्यावरण जागरूकता को बढ़ावा देना और पर्यावरण संरक्षण के लिए छात्रों को भागीदार बनाना है। इसके अंतर्गत दो कार्यक्रम शामिल हैं। नेशनल ग्रीन कॉप्स कार्यक्रम, इसके तहत पर्यावरण के मुद्दों पर छात्रों को शिक्षित करने और उनके बीच जागरूकता फैलाने के लिए स्कूलों और कॉलेजों में एक लाख से ज्यादा इको क्लब गठित किए गए हैं। दूसरा है नेशनल नेचर कैंपिंग प्रोग्राम। इसके अंतर्गत छात्रों के लिए देश के अलग-अलग संरक्षित क्षेत्रों या नेचर पार्क्स या टाइगर रिजर्व में फील्ड विजिट या नेचर कैंप के आयोजन में मदद की जाती है। स्क्रैमजेट इंजन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने स्क्रैमजेट इंजन का ताप परीक्षण किया है। इस परीक्षण का उद्देश्य एयर ब्रीदिंग स्क्रैमजेट इंजन का निर्माण करना है ताकि कम लागत पर उपग्रह प्रक्षेपित किए जा सकें। स्क्रैमजेट सुपरसोनिक दहन रैमजेट इंजन का एक उन्नत रैमजेट इंजन होता है। ये केवल सुपरसोनिक गति पर ही काम करता है। ये इंजन प्रक्षेपण यान के प्रदर्शन में सुधार करता है क्योंकि रॉकेट में अतिरिक्त ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। ये अत्यधिक ऊंचाई पर बेहतर तरीके से काम करते हैं। अगला टॉपिक है भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2022। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन जनवरी 2023 में मध्य प्रदेश के भोपाल में किया जाएगा। आईआईएसएफ विज्ञान भारती के सहयोग से विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय तथा पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय की एक पहल है। विज्ञान भारती स्वदेशी की भावना से युक्त एक विज्ञान आधारित आंदोलन है, जिसका नेतृत्व देश के प्रतिष्ठित वैज्ञानिक कर रहे हैं। आईआईएसएफ 2022 का उद्देश्य भारत और दुनिया भर के रचनात्मक और कल्पनाशील लोगों को एक साथ लाकर आज़ादी के अमृत महोत्सव से जुड़े विविध कार्यक्रमों और गतिविधियों के माध्यम से विज्ञान की उपलब्धियों का उत्सव मनाना है। कार्बोप्लेटिन ये अलग अलग प्रकार के कैंसर का उपचार करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली एक दवा है। ये कैंसर कोशिकाओं के विकास को रोक देती है या धीमा कर देती है। कार्बोप्लेटिन अल्काइलेटिंग एजेंट्स के रूप में ज्ञात दवाओं के समूह से संबंधित है। टाटा मेमोरियल सेंटर द्वारा किए गए एक अध्ययन के मुताबिक इस दवा ने अत्यंत आक्रामक ट्रिपल नेगेटिव ब्रेस्ट कैंसर के इलाज की दर और रोगी की उत्तरजीविता को बढ़ा दिया है। ये कैंसर विशेष रूप से युवा महिलाओं में होता है। भारत में स्तन कैंसर के लगभग तीस प्रतिशत मामले ट्रिपल नेगेटिव ब्रेस्ट कैंसर से संबंधित हैं। साथ ही 50 वर्ष से कम आयु की महिलाओं में स्तन कैंसर के लगभग 45 प्रतिशत मामलों के लिए भी उत्तरदायी है। अगला टॉपिक है ट्यूबरक्लोसिस रिसर्च फंडिंग ट्रेंड्स 2005 से 2021 रिपोर्ट। इस रिपोर्ट को ट्रीटमेंट एक्शन ग्रुप और स्टॉप टीबी पार्टनरशिप ने जारी किया है। स्टॉप टीबी पार्टनरशिप संयुक्त राष्ट्र से संबंधित इकाई है, जिसका लक्ष्य वर्ष 2030 तक टीबी को समाप्त करना है। इस रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2021 में पहली बार दुनिया भर में टीबी अनुसंधान और विकास के लिए एक बिलियन डॉलर तक का वित्त पोषण प्रदान किया गया था। वर्ष 2018 में टीबी पर संयुक्त राष्ट्र की उच्च स्तरीय बैठक आयोजित की गई थी और इस बैठक में टीबी पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए प्रतिवर्ष दो बिलियन डॉलर के वित्त पोषण का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। टीबी माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस बैक्टीरिया के कारण होता है। ये एक संचारी रोग है जो वायु के माध्यम से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। ये रोग उपचार योग्य और रोकथाम योग्य है। और आइए अब चर्चा करते हैं सुर्खियों में रहे व्यक्तित्व के बारे में। सुब्रमण्यम भारती, जिन्हें भारतीयार के नाम से भी जाना जाता है, इनका जन्म 11 दिसंबर 1882 को हुआ था और इनका देहावसान 12 सितंबर 1921 को हुआ था। ये महाकवि भारतीयार के नाम से प्रसिद्ध हैं। वे तमिलनाडु के एक महान कवि, स्वतंत्रता सेनानी और समाज सुधारक थे। सुब्रमण्यम भारती ने एक कवि और राष्ट्रवादी के रूप में देशभक्ति कविताएं लिखी थी। उनकी प्रसिद्ध रचनाओं में सुदेसा गीतांगल, कन्नन पट्टू आदि शामिल हैं। और एक पत्रकार के रूप में वे स्वदेश मित्रम के उपसंपादक थे। उन्होंने तमिल भाषा में एक समाचार पत्र इंडिया शुरू किया था। ये तमिलनाडु में राजनीतिक कार्टून प्रकाशित करने वाला पहला समाचार पत्र था। सुब्रमण्यम भारती बाल विवाह के खिलाफ थे। उन्होंने ब्राह्मणवाद और हिंदू धर्म में सुधार के लिए संघर्ष किया था। वो दलितों और मुसलमानों के साथ भी एकजुट थे। एट्टायपुरम के राजा ने उनकी कविता से प्रभावित होकर उन्हें भारती की उपाधि प्रदान की थी, जिसका अर्थ है देवी सरस्वती का आशीर्वाद। सुब्रमण्यम भारती के व्यक्तित्व के लक्षणों की बात करें तो उनमें समर्पण, साहस, धार्मिकता, सत्यनिष्ठा, ईमानदारी और करुणा की भावना थी।
और आइए अब बात करते हैं सुर्खियों में रहे प्रमुख मंदिर के बारे में। अंगकोरवाट मंदिर परिसर कंबोडिया। विदेश मंत्री ने सभ्यतागत संबंधों की वजह से अंगकोरवाट मंदिर परिसर का जीर्णोद्धार करने के भारत के प्रयासों पर प्रकाश डाला है। अंगकोरवाट का मतलब है मंदिरों का शहर। इस प्राचीन मंदिर परिसर का निर्माण बारहवीं शताब्दी की शुरुआत में सूर्यवर्मन द्वितीय ने कराया था। प्रारंभ में ये हिंदू देवताओं शिव, ब्रह्मा और विष्णु को समर्पित था। हालांकि बाद में इसे बौद्ध मंदिर के रूप में परिवर्तित कर दिया गया था। ये मंदिर कंबोडिया के सीएम रीप प्रांत में स्थित है। ये दुनिया की सबसे बड़ी धार्मिक संरचना है। इसमें कई मंदिर, जलीय संरचनाएं जैसे कि बेसिन, बांध, जलाशय और नहर तथा संचार मार्ग आदि शामिल हैं। अगला महत्वपूर्ण मंदिर है काकतीय रुद्रेश्वर रामप्पा मंदिर, तेलंगाना। ऐतिहासिक रुद्रेश्वर मंदिर के विशाल मंडप की जीर्णोद्धार परियोजना पूर्ण होने वाली है। रुद्रेश्वर को सहस्र स्तंभ मंदिर और रामप्पा मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। रुद्रेश्वर मंदिर का निर्माण 1213 ईस्वी में काकतीय राजा गणपति देव के शासनकाल में उसके सेनापति रेचा रला रुद्र ने करवाया था। रामप्पा इसके शिल्पकार का नाम था। ये मंदिर रामलिंगेश्वर स्वामी शिव को समर्पित है। वर्ष 2021 में इस मंदिर को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया था। ये मंदिर काकतीय वंश की विशेष शैली, तकनीक और अलंकरण कला को प्रदर्शित करता है, जैसे कि अलंकृत और नक्काशीदार ग्रेनाइट और डोलराइट से बने बीम और स्तंभ आदि। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।